नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो GDcommerce. और जो हरियाणा सरकार है उन्होंने फाइनल ईयर के स्टूडेंट को प्रमोट करने का जो आदेश जारी कर दिया था पहले तो, लेकिन अभी तक जो रिजल्ट है उससे रिलेटेड कोई भी जानकारी जो है या कोई गाइडलाइन हरियाणा सरकार ने अभी तक नहीं जारी की है, जिसके कारण हरियाणा के जितने भी विश्वविद्यालय हैं वो अब तक फाइनल ईयर के स्टूडेंट का जो रिजल्ट है वो अब तक घोषित नहीं कर पा रही है, जिसके कारण जो परिणाम है वो अटके पड़े हैं। और Kurukshetra University कुरुक्षेत्र में जो Addmission की अंतिम तारीख है स्नातकोत्तर के Addmission की, वो सात अगस्त है। तो इस पूरी की पूरी न्यूज़ कटिंग को देख लेते हैं, इसमें क्या लिखा है। ये Addmission से रिलेटेड भी है और जो फाइनल ईयर के एग्जाम से रिलेटेड भी है। लाखों विद्यार्थी दाखिले से पहले परिणाम को लेकर उलझन में फंसे, क्यों इसमें लिखा है कि स्नातकोत्तर दाखिले के आवेदन की अंतिम तिथि बीतने के सात दिन बाकी हैं, क्योंकि सात अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं। परिणाम घोषित को लेकर अब तक कोई भी फैसला नहीं हुआ है। और इधर छात्रों के विरोध के बावजूद यूजीसी अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं करवाने के समर्थन में है। इसमें लिखा है कि प्रदेश की यूनिवर्सिटियां और संबंधित कॉलेजों के अंतिम सेमेस्टर प्राइवेट व दूरवर्ती के लाखों विद्यार्थी स्नातकोत्तर में दाखिले से पहले परीक्षा परिणामों को लेकर उलझन में फंसे हुए हैं, क्योंकि जब तक Addmission नहीं हो सकता, जब तक फाइनल सेमेस्टर का एग्ज़ाम नहीं आता, रिजल्ट नहीं आता, सॉरी। प्रदेश की सरकार की ओर से अभी तक परीक्षा करवाने या न करवाने को लेकर अंतिम फैसला नहीं लिया गया है, जिसके चलते यूनिवर्सिटी प्रशासन भी विद्यार्थियों का परीक्षा परिणाम जारी नहीं कर पा रहा है। और इधर Kurukshetra University की ओर से स्नातकोत्तर के दाखिले के लिए आवेदन की अंतिम तिथि सात अगस्त निर्धारित की गई थी, लेकिन इकतीस जुलाई बीतने पर भी परिणाम को लेकर फैसला नहीं आया है। ऐसे में यूनिवर्सिटी प्रशासन को अपने स्नातकोत्तर दाखिले के लिए आवेदन की अंतिम तिथि को बढ़ाना पड़ेगा। इसका कारण इस बार परीक्षा परिणाम के आधार पर ही स्नातकोत्तर में दाखिला होना है, क्योंकि मेरिट लिस्ट के आधार पर ही फैसला होएगा। जो एंट्रेंस टेस्ट है वो नहीं हो सकते कोरोना महामारी के कारण। ऐसे में जब तक विद्यार्थियों का परीक्षा परिणाम घोषित नहीं हो सकता, तब तक दाखिले के लिए मेरिट लिस्ट नहीं बन पाएगी। वहीं यूजीसी के कोरोना महामारी के दौरान परीक्षा करवाने के फैसले का छात्र संगठन है जो विरोध कर रहे हैं। यह है यूजीसी की गाइडलाइन। छः जुलाई को आपको पता ही होगा, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने, यूजीसी ने अंतिम जो वर्ष है, अंतिम सेमेस्टर है, उसके एग्ज़ाम कराने के लिए गाइडलाइन जारी की गई थी। इस, इसमें स्नातक और स्नातकोत्तर के अंतिम वर्ष और अंतिम सेमेस्टर के विद्यार्थियों की परीक्षा लेने की बात कही गई है। और गाइडलाइन में कहा गया है कि शिक्षा की गुणवत्ता के लिए परीक्षाएं आयोजित कराना बेहद ज़रूरी है, ये यूजीसी ने कहा है। इसे देखते हुए परीक्षाएं आयोजित कराने का फैसला लिया गया है। इस बारे में यूजीसी की ओर से सुप्रीम कोर्ट में भी हल्फनामा दायर किया गया है। तो यूजीसी ने तो अपनी स्थिति स्पष्ट कर दी है कि जो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम है वो शिक्षा की गुणवत्ता के लिए बहुत ज़रूरी है।
और कोरोना महामारी के चलते हुए तो ये देखने वाली बात रहेगी कि यूनिवर्सिटी कैसे एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है फाइनल ईयर के। और जो अगली सुनवाई है आपको पता ही होगा सुप्रीम कोर्ट में 10 अगस्त को होगी, जिसमें देखते हैं क्या होगा उसमें। और वहीं जो के प्रशासन के लोक संपर्क विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर दीपक राय बब्बर हैं, उन्होंने कहा है कि विद्यार्थियों का नुकसान नहीं होने देंगे, कुछ भी हो जाए। उन्होंने कहा है कि विद्यार्थियों का नहीं होने देंगे नुकसान। के प्रशासन के लोक संपर्क विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर दीपक राय बब्बर ने बताया है कि किसी भी स्थिति में विद्यार्थियों का नुकसान नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि फ़िलहाल के यू के स्नातक कोर्सेज के दाखिले के जो आवेदन की लास्ट तारीख थी वो सात अगस्त थी। इन्होंने कहा है कि अगर सात अगस्त तक जो प्रदेश सरकार है वो परीक्षा परिणाम को लेकर कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं करती तो आवेदन की अंतिम तिथि को बढ़ाया जाएगा, क्योंकि जो अभी तक हरियाणा सरकार है उन्होंने कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं किया परीक्षा के परिणाम से रिलेटेड। के प्रशासन ने तो अब तक जो प्रमोट करने का फार्मूला भी तैयार कर लिया था, लेकिन हरियाणा सरकार ने जो परीक्षा के परिणाम से रिलेटेड कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं की है। तो देखते हैं कि जो सरकार है वो सात अगस्त से पहले कोई गाइडलाइन जारी करती है या नहीं, और अगर नहीं करती तो जो आवेदन की तारीख है वो बढ़ा दी जाएगी, ऐसा कहना है कि प्रशासन का। तो इस न्यूज़ को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए और इस चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।